हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE में। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन महानारायण तेल के बारे में। जी हाँ, ये जो महानारायण का तेल है अलग-अलग ब्रांड नेम से अलग-अलग हमारे कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि इस तेल का काम क्या होता है, मेनली बॉडी में जो भी पेन का सेंसेशन होता है, चाहे वो जोड़ों का दर्द हो, कमर दर्द हो, पीठ दर्द हो, गर्दन दर्द हो, वहां पे ये तेल की मालिश की जाती है और इसका बहुत ही अच्छा असर देखने को मिल जाएगा। तो आज हम जानेंगे इस महानारायण तेल के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहां-कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस ऑयल, इस तेल की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, महानारायण तेल के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात कर लें तो सब के सब नेचुरल और आयुर्वेदिक कंटेंट मिले होगा। क्या क्या है? अश्वगंधा है, कटेरी गोखरू है, सोना पाथा है, पुनर्नवा मूल है, शतावरी है, रसना है, सौंफ है, देवदारू है, केसर है, हल्दी है, सफेद चंदन, यष्टि मधु, तिल ऑयल, ये सब के सब आयुर्वेदिक कंटेंट के द्वारा इस तेल का निर्माण किया जाता है। गुरुकुल कंगरी फार्मेसी इसके मैन्युफैक्चरर हैं और अलग-अलग कंपनी की भी आती है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और 100 एम एल के ऑयल के बॉटल की कीमत तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास मिल जाती है। बात करेंगे इसके उपयोग की, तो ये मेनली बॉडी में जो रूमेटिक पेन यानी कि जो आपके जोड़ों का दर्द हो, अर्थराइटिस हो, पैरालिसिस वगैरह हो रही हो, या फिर गठिया का रोग हो, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, जकड़न है और भी जो भी समस्याएं हैं उस पेन को दूर करने के लिए इसका मसाज किया जाता है। साथ ही साथ जो ज्वाइंट पेन या बैक का, पीठ का पेन हुआ, कमर का पेन हुआ, मसल मांसपेशियों में खिंचाव आ गया, मोच आ गई, सभी प्रकार का दर्द अगर बॉडी में है ना तो वहां पे इस तेल को लगाइए, मालिश कीजिए और दर्द वगैरह दूर हो जाएगा। फिर हम बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। तो जैसा कि हमने बताया इसमें नेचुरल आयुर्वेदिक कंटेंट मिले हैं। कुछ मेन प्रमुख आयुर्वेदिक कंटेंट की बात कर लें, कैसे काम करते हैं। सबसे पहला अश्वगंधा की बात कर लें तो ये आपका नर्वाइन टोनिक की तरह यूज होता है, जो कि वेरियस नर्व से, नसों से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होता है, दर्द होता है, उसको दूर करने के लिए जाना जाएगा। इसमें जो रसना मिला है बेनिफिशियल होता है, जो आपका अर्थराइटिस वाला पेन है ना, उसमें जो इन्फ्लामेशन, सूजन वगैरह आ जाती है ना, ज्वाइंट में बहुत ज़्यादा इन्फ्लामेशन हो गई और दर्द बन गया, तो उसी दर्द को, इन्फ्लामेशन, सूजन को दूर करने के लिए रसना यहाँ पे जाना जाता है। देवदार की बात कर लें तो ये आपका इन्फ्लामेशन प्रॉपर्टी यानी जो आपका इन्फ्लामेशन होता है उसको भी दूर करेगा। साथ ही साथ इसके अंदर भी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है। मुलेठी की बात कर लें तो इसके अंदर भी एंटी इन्फ्लामेटरी, सूजन वगैरह हुआ, दर्द हुआ, उसको दूर करेगा।
पुनर्नवा ऑयल की बात कर ले तो ये ज्वाइंट के पेन को दूर करता है, क्योंकि इसके अंदर वाता बैलेंसिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है। तो इस प्रकार से ये जो कंटेंट है ना, अपना अपना रोल प्ले कर रहे हैं। फिर हम बात करेंगे इसके डोजेस। सही डोज क्या होगा, तो सही डोज एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, जैसे वो बताए वैसे लगाइए। और ये तेल है, मसाज करना है तो थोड़ा सा अमाउंट लेके जो भी अफेक्टेड एरिया है जहाँ पे दर्द हो रहा है, चाहे घुटने में दर्द हो रहा है, चाहे जहाँ भी जोड़ों में दर्द हो रहा है, वहाँ पे इसे लगा सकते हो। फिर हम बात करेंगे प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है, तो जितना भी लगाने को बोले कभी भी बार बार खुद से ज़्यादा ना लगाएं, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, इस्तेमाल करने से पहले लेबल का डायरेक्शन अच्छे से जरूर पढ़ें। इस तेल को कूल प्लेस में, ड्राई प्लेस में और डायरेक्ट सनलाइट से दूर रखना चाहिए। फिर हम बात करेंगे साइड इफेक्ट। तो जैसा कि हमने बताया है कंप्लीटली आयुर्वेदिक हर्बल ऑयल होता है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। तो ये था आपका महानारायण ऑयल, जो कि एक तरह से जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, पीठ दर्द, गर्दन में दर्द, मांसपेशियों में खिंचाव आ गई, मोच आ गई, उसमें उपयोगी होता है। इस आयुर्वेदिक ऑयल की जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो प्लेलिस्ट में ढेर सारे वीडियो की जानकारी आपको मिलेगी। चैनल को विजिट कीजिएगा। अगली मेडिसिन अगली दवाई किसके बारे में बताएं उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखते जाइएगा, लाइक Share सब्सक्राइब करते जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.